हाय तो मेरा result आ गया है ट्वेल्थ क्लास का। जब एक्चुअल में result आया तब मैं घर पे बैठ के ऑनलाइन एंट्रेंस एग्जाम दे रहा था एक कॉलेज का। तो result आने के दो घंटे बाद तक तो मेरे को पता भी नहीं लगा कि result आ गया है। मेरे साइड में फ़ोन रखा था, उस पर पता नहीं कॉल आने स्टार्ट हो गए। मैं स्ट्रेस हो गया कि भाई अगर कैमरे में दिख गया फ़ोन तो मेरे को डिस्क्वालीफाई कर देंगे उल्टा। It's like I was in some jail और some forest just disconnected from the rest of the human civilization. काफ़ी शॉकिंग लगा मेरे को। मेरे को नहीं लगा था कि आज result आ जाएगा। It's like तुम पानी की बॉटल से पानी पी रहे हो और एकदम से कोई ऐसे हाथ लगा दे, एकदम वैसी फीलिंग आ रही थी मेरे को। मैंने जैसा सोचा था कि मेरे result आएंगे ऑलमोस्ट वैसे ही आए हैं। तुम चाहो तो मेरी term टू रिव्यू वाली वीडियो चेक कर सकते हो, उससे तुम्हें पता लग जाएगा कि मेरा हर एक एग्जाम कैसा गया। उस इन्फॉर्मेशन को तुम मेरे एक्चुअल मार्क्स के साथ रिलेट कर सकते हो। एनीवेज, ये है मेरा result, देख लो। I am pretty happy with these marks but I am not satisfied, I won't lie, क्योंकि मैंने बहुत बेकार बेकार से मिस्टेक्स कर दी और जब आप ऐसी मिस्टेक करते हो तो आपको लगता है भाई ये अवॉइड हो सकता था, पर कोई बात नहीं। सही बताऊँ तो मेरे को लग रहा था कि अगर स्ट्रिक्ट चेकिंग होगी तो मेरा स्कोर 89-90 तक ही रुक जाएगा, पर thank God ऐसा नहीं हुआ है। मैं वैसे तो ज़्यादा Flex नहीं करता हूँ, पर I will consider कि हाँ मार्क्स मेरे अच्छे ही हैं, मतलब बुरे नहीं हैं, अच्छे हैं। मेरी पूरी ट्वेल्थ क्लास की प्रिपरेशन के पीछे सिर्फ एक ही रीज़न था कि मेरे को नया पीसी मिल जाए अगर मेरे अच्छे मार्क्स आए। ट्वेल्थ स्टार्ट होने से पहले मेरे पेरेंट्स ने मेरे को बोला था कि अगर मेरे ट्वेल्थ में अच्छे मार्क्स आए तो मेरे को जो चाहिए वो मेरे को मिल सकता है। इन the sense मतलब ऑब्वियसली ऐसा नहीं कि मैं कुछ भी मांग लूँगा, बट समझ रहे हो ना, कुछ लाइक ऐसे गैजेट वगैरह एंड ऑल। मेरा जो करंट पीसी है वो बहुत स्लो है, मतलब उसमें कोई सॉफ्टवेयर नहीं चलता, उसमें ओबीएस तक नहीं चलता, इसलिए मैं कभी स्ट्रीम नहीं कर सकता। उसमें प्रीमियर प्रो भी नहीं चलता, इसलिए मैं फिल्मोरा पे चीज़ें बनाता हूँ, सोच सकते हो। और मेरा फिल्मोरा भी इतना स्लो चलता है, अगर मैं दस मिनट से ऊपर की कोई चीज़ बनाऊँ तो वो पूरा हैंग होने लग जाता है, हर एक बटन को दस सेकेंड लगते हैं एग्जीक्यूट होने में। तो मैंने ट्वेल्थ की बिगनिंग में सोचा था कि भाई मैं एक साल मेहनत करूँगा, अच्छे मार्क्स लाऊंगा ताकि मेरे को एक ढंग का पीसी मिल जाए, और जब मैं एक्चुअली कॉलेज में जाऊँ तो मेरे पास एटलीस्ट एक अच्छा पीसी हो और मैं वहाँ पे जो चाहे वो बना सकता हूँ। टेक्निकल रिस्ट्रिक्शंस नहीं होंगी मेरे पे कोई। मुझे पिछले पूरे साल के जी एफ के रॉकी भाई वाली फीलिंग आ रही थी, क्योंकि मेरे पूरे ज़िंदगी का बस एक मकसद था, वो भी इतना लेम सा मकसद कि बस मेरे को एक लैपटॉप चाहिए नया। <laughs> मेरे को लगता है कि इतने स्कोर में मेरे को I think एक नया पीसी मिल जाएगा। um, एक साल लगा पर अच्छी बात है, देर आया दुरुस्त आया। Now I don't want to make this an accomplishment speech, जैसे मैंने कुछ बहुत ही बड़ा अकम्प्लिश कर लिया हो, बट मैं इतना ज़रूर बोलूँगा कि अगर मेरी मम्मी नहीं होती तो भाई कभी भी मेरे को नहीं लगता कि मेरे इससे दस परसेंट मार्क्स भी आते हैं। अगर तुम कोई जूनियर हो और ये देख रहे हो और तुम्हारी मम्मी तुम्हें रोज़ डांट रही है, पढ़ने के लिए बोल रही हैं बार बार, तो प्लीज़ मान लो, ट्रस्ट मी, मान लो। I know उस टाइम पे बुरा लगता है, पर कड़वी घूंट पी लो और मान लो। And also I have to mention, हाँ मैंने थोड़ी सी ऑफलाइन ट्यूशन्स ली थी, पर मैंने अपनी मोस्टली पढ़ाई ऑनलाइन लेक्चर्स यूट्यूब पे देख के करी है। मैथ्स तो मैंने लिटरली पूरे साल यूट्यूब से पढ़ा है और कुछ यूज़ नहीं किया। मैंने मैथ्स पढ़ा था AnuragChauhan sir से, फिज़िक्स पढ़ा था PhysicsWallah sir से, और केमिस्ट्री पढ़ा था ए टू अरविंद अरोरा सर से। इन तीनों सर्स का मैं ज़िंदगी भर आभारी रहूँगा, क्योंकि इन्होंने मेरे को बिना किसी गुरु दक्षिणा के फ्री ऑफ कॉस्ट लॉकडाउन के टाइम पे पढ़ाया है। अगर आप तीनों में से कोई भी ये वीडियो देख रहा है, Thank you thank you very much. And distraction सबकी लाइफ में होती हैं, ऐसा मत सोचो कि सिर्फ तुम्हारी लाइफ में डिस्ट्रैक्शन है। अगर तुम एक डिस्ट्रैक्शन छोड़ोगे दस और आ जाएंगी। तुम्हें उन दस को भी छोड़ना है और उन सबसे दूर रहना है, जितना हो सके उतना दूर। पूरा दूर रहना इम्पॉसिबल है, आज तक मैं भी नहीं रहा, पर जितना हो सके उतना दूर रहो। पता नहीं मैं ऐसे स्पीच क्यों दे रहा हूँ जैसे कि मैंने पूरा बोर्ड टॉप कर दिया हो, बट एनी वेज मैं खुश हूँ, ठीक है, अपने मार्क्स से। That's all that matters. बाकी अपने विशाल सर पे वीडियो आएगी, पर उसको बनाने के लिए फ्लश की ज़रूरत है, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा। That's it for this video, bye.